हेलो दोस्तों नमस्ते मेरा बहब महाराव प्रहायर आप तेकरों इन दीरिक वीडियो और दोस्तों इस वीडियो के लिए आम दिखने बाले हैं कैसे अपनी iOS 11 और iOS 12 के डर्क मोट के होता है उससे कैसे अनेवेल करते हैं आगर आपको एफ वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना इस डार्क मोड को अनेबल करने के लिए आपका जो आइफोन है आइफोन को iOS 11 और iOS 12 क्यों पर राइंग करना चाहिए बीटा भर्सन हो तभी भी कुछ फ्रेट नहीं पाठता है उसके साथ सथ आपकी फोन को पर कोई भी जेल ब्रोकिंग की करने की जरुवत नहीं है आपको दिखाता हो किस तरह से आपको डार्क मोड को अनेबल करना होगा दोस्तों जैसे के आप देख पर हो मेरे पास एक आइफोन है इसके अंदर जो वर्सन है iOS को विए आपको दिखाता हूँ जैसके आप देख पर हो 11.21.1 सो 11.2 इसके अंदर राणी होड़ा है या iOS 12 के अंदर भी काम करता है तो सब्सक्राइब क्या करना होगा दोस्तों इसके लिए आपके iOS के ऊपर कोई भी जैलवे करने की जरुरत नहीं है सिम्पिली सेनीस को ओपिन कर लो सेनीस में ओपिन करने के बाद आपको यहां से स्कॉल्डाउन करके आपको जिनरेल के अंदर आना पड़ेगा उसके बाद यहां पर एक ओप्शन दिखाए देगा माउन पारेगा, हो गया दुस्तों, चाहिसे करेब करने के लिए आपके ज़ो । ईसका नाम है रेडिूस वाइट पॉइंट आपको सिण पारकतशन मिल जाएब string यासे इसको इनेबल कर दो, इनेबल करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे देख पाड़े हो, in default 70% रहता है, इसको आपको बढ़ा के 100% कर देना पड़ेगा, अगर आप 100% कर देता हो, तो जितने भी लाइन से दोस्तों, ओ, अगर आप इसको काम कर देता हो, तो इसको पर लाइट आ जाती है, 100% हो जाने के बाद दोस्तों, आप डार्क मोट का मज़ा ले सकता हो, अपने आइफोन के अंदर और जैसके आप देख पाड़े हो, पूरा डार्क मोट है, यह फेस्बूक, मैसेंजर, क्रोम के उपर काम करता है, सभी आप्लिकेशन को पर काम करता है, जाजिसके अब देखी पाड़े हो, सो कोई दिकत की बाली बात नहीं है, एनिवे उस तो मैं आशा करता हो, यह छोड़ा से वीडियो पसंद रहा होगा, इस तरह के और भी इंट्रेस्टिंग टेक वीडियो को दिखने के लिए, मर्च जाज़रों को सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब कर देना के साथ इस वीडियो को जाए साहदा, शेर कर दीजिए सभी आइफोन यूजर के साथ, थैंक यू फर अज़स वीडियो, वाव नाज़स दीजिए.